Hello friends, welcome to my channel PK Commerce study. तो आज की इस वीडियो में फिर से मैं आप लोगों के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट question answer लेकर आई हूँ। Class twelfth board exam economics का मोस्ट इम्पोर्टेंट question answer लेकर आई हूँ। यूनिट टू का ये question answer है, उपभोक्ता व्यवहार एवं मांग। फ्रेंड्स मैं बता दूं, पहले ही यूनिट का हम लोग Mcq कर चुके हैं, जो कि आप लोगों के एग्जाम के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है। तो यह वीडियो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आप लोगों के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट करें तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल बटन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक करें, क्योंकि फ्रेंड्स मैं हमेशा इस चैनल पर यूजी पीजी से related most important question answer लाते रहती हूँ और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और यूजी पीजी से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट लाते रहती हूँ। तो ऐसे ही मोस्ट इंपॉर्टेंट question answer पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर ज़रूर करें। और फ्रेंड्स आप चाहे तो हमें आप टेलीग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। टेलीग्राम पे जाके PK Commerce study search करके आप हमें टेलीग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन में पूछा गया है, एक आयताकार अति परवलय लागत वक्र कौन सा है। यानी जो ऑप्शन दिया गया, ऑप्शन में हमें चूज करना है कि एक आयताकार अति परवलय लागत वक्र कौन सा है। तो ए ऑप्शन में दिया है औसत स्थिर लागत वक्र, बी में दिया है ऐसा वक्र जिसमें कुल लागत स्थिर हो, सी में दिया सीमांत लागत वक्र और डी में दिया ए और बी दोनों। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, औसत स्थिर लागत वक्र एक आयताकार अति परवलय लागत वक्र होता है। अगला क्वेश्चन में पूछा गया है क्वेश्चन नंबर थ्री में, एक रैखिक मांग वक्र जिस बिंदु पर मात्रा अक्ष को काटती है वहां मांग की लोच ई होती है। तो यहाँ पे ऑप्शन में आपको चूज करना है कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, वह ऐसी कौन सी रैखिक मांग वक्र होगी जो कि बिंदु पर मात्रा अक्ष को काटती है। तो ए ऑप्शन में दिया है E equal to zero, B में दिया ई इक्वल टू वन और सी में दिया ई इक्वल टू अनंत। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A, E equal to zero मांग की लोच को काटती है। अगला क्वेश्चन आ जाता है फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फोर में पूछा गया है, यदि बाजार में किसी वस्तु की कीमत घट जाती है तो बजट सेट क्या होता है? तो ए ऑप्शन में दिया है बड़ा हो जाता है, बी में दिया है छोटा हो जाता है, सी में दिया है समान रहता है, डी में दिया है इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यदि बाजार में किसी वस्तु की कीमत घट जाती है तो उसका बजट का सेट बड़ा हो जाता है। यानी जब बाजार में वस्तु की कीमत में कमी आती है तो उपभोक्ता की बजट में वृद्धि होने लगती है, उसे ही बजट का सेट कहा जाता है। यानी उपभोक्ता ज़्यादा वस्तुओं का खरीदारी करना स्टार्ट कर देता है जब वस्तुओं की कीमत में कमी आती है। अगला क्वेश्चन में पूछा गया है क्वेश्चन नंबर फाइव में, यदि मांग एवं पूर्ति वक्र दोनों दाईं और समान अनुपात में शिफ्ट करती है तो क्या होता है? ए ऑप्शन में दिया वस्तु का मूल्य एवं क्रय की मात्रा में वृद्धि होगी, बी में दिया मूल्य स्थिर रहेगा किंतु क्रय की मात्रा में वृद्धि होगी, और सी में दिया है मूल्य बढ़ेगा किंतु क्रय की मात्रा स्थिर रहेगी, डी में दिया इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाए, क्योंकि यदि मांग और पूर्ति वक्र दोनों दाईं और समान अनुपात से शिफ्ट होती है तो वस्तु के मूल्य और क्रय की मात्रा में वृद्धि होगी। अगला क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर सिक्स में पूछा गया है मांग के नियम का संबंध किससे है? यानी जो ऑप्शन दिया गया है उसके बीच में बताना है कि किसका मांग के नियम से संबंध है, कौन मांग के नियम से संबंधित है। तो ए ऑप्शन में दिया है आय और मांग के बीच, बी में दिया है मूल्य और मांग के बीच, और सी में दिया है मूल्य और आय के बीच, और डी में दिया है इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मूल्य और मांग के बीच जो अंतर निकलता है वो ही मांग का नियम का मांग के नियम से संबंधित है। अगला क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर सेवन में पूछा गया है कि सार्वजनिक वस्तुएँ प्रतिस्पर्धी नहीं होती है, इसका अर्थ है यानी जो वस्तुएँ सार्वजनिक होती है वो प्रतियोगी नहीं होती है। एक वस्तु के अनेक प्रकार होते हैं, वे प्रतियोगी यानी प्रतिस्पर्धी नहीं होती है। इसका अर्थ है कि किसी व्यक्ति के उपभोग करने से ए ऑप्शन में दिया वस्तु की मात्रा में वृद्धि होती है या फिर वस्तु की मात्रा में कमी आती है, सी में दिया वस्तु की मात्रा में कमी नहीं आती है, इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, वस्तु की मात्रा में कमी नहीं आती है। आठवां नंबर में क्वेश्चन दिया गया है यदि उपभोक्ता की आय में वृद्धि होती है तो बजट रेखा समानांतर होती है। तो ए ऑप्शन में दिया है बाईं ओर खिसक जाएगी, बी में दिया है दाईं ओर खिसक जाएगी, सी में दिया है नहीं खिसकेगी, डी में दिया है इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यदि उपभोक्ता की आय में वृद्धि होगी तो बजट की रेखा में समानांतर नहीं खिसकेगी।
अगला क्वेश्चन में पूछा गया है क्वेश्चन नंबर नाइन में समीकरण M equal to R P Y यह बतलाता है कि मुद्रा की मांग क्या है। तो ए ऑप्शन में दिया है धनात्मक रूप से आय पर निर्भर करती है, बी में दिया ऋणात्मक रूप से मूल्य पर निर्भर करती है, सी में दिया धनात्मक रूप से औसत कीमत स्तर पर निर्भर करती है और डी में दिया है केवल ए एवं सी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, धनात्मक रूप से औसत कीमत पर, कीमत स्तर पर निर्भर करती है। अगला क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर टेन में पूछा गया है विलासिता वस्तु के मूल्य मांग की लोच ई होती है। तो अगर विलासिता वस्तु के मूल्य मांग की लोच ई होती है तो क्या होगा? ए ऑप्शन में दिया है ई इक्वल टू ज़ीरो हो जाएगा, बी में दिया है ई इक्वल टू अनंत हो जाएगा और सी में दिया है ई इक्वल टू वन हो जाएगा और डी में दिया है ई ग्रेट लेस देन वन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर इलेवन में पूछा गया यदि पूरक वस्तु के मूल्य में कमी आती है तो वस्तु की मांग क्या होती है? ए ऑप्शन में दिया है घटती है, बी में दिया है ए ऑप्शन में दिया है बढ़ती है, बी में दिया है घटती है, सी में दिया है स्थिर रहती है, डी में दिया है इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बढ़ती है। बारह नंबर क्वेश्चन में पूछा गया है किसी वस्तु की कीमत बढ़ेगी तो उसके स्थान पर वस्तु की मांग में क्या होगा? तो ए ऑप्शन में दिया है बढ़ जाएगी, बी में दिया है घट जाएगी, सी में दिया स्थिर रहेगी, डी में दिया इनमें से कोई नहीं। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बढ़ जाएगी, यानी किसी वस्तु की कीमत बढ़ेगी तो उसके स्थान पर वस्तु की मांग भी बढ़ जाती है। अगला क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर थर्टीन में किस परिस्थिति में उत्पादन संभावना वक्र दाईं से दाईं ओर खिसक जाता है? ए ऑप्शन में दिया है संसाधनों की वृद्धि से, बी में दिया उपभोक्ता की वृद्धि से, सी में दिया है तकनीकी में सुधार से और डी में दिया है केवल ए और सी से। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, केवल ए एवं सी से। अगला क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में पूछा गया है उपभोग फलन C equal to C plus C Y में सी एवं सी क्रमशः है, यानी ए ऑप्शन में दिया है स्वायत्त उपभोग एवं सीमांत उपभोग प्रवृत्ति, बी में दिया है सीमांत उपभोग प्रवृत्ति एवं स्वायत्त उपभोग और सी में दिया कुल उपभोग एवं औसत उपभोग प्रवृत्ति और डी में दिया इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए स्वायत्त उपभोग एवं सीमांत उपभोग प्रवृत्ति।
अगला क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में, कम कीमत पर उपभोक्ता वस्तु की मांग की मात्रा में बढ़ा देता है क्योंकि ए ऑप्शन में दिया है वस्तु सस्ती हो जाती है, बी में दिया है वस्तु कीमत कम होने पर उपभोक्ता की क्रय शक्ति बढ़ जाती है और सी में दिया है कम कीमत पर उपभोक्ता को मोल भाव नहीं करना पड़ता है। ए डी में दिया है केवल ए और बी, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ए और बी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आ जाता है फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में पूछा गया उपभोक्ता संतुलन क्या है। ए ऑप्शन में दिया है अपने व्यय से अधिकतम संतुष्टि प्राप्त करना, बी में दिया है अपने आय से कम संतुष्टि प्राप्त करना और सी में दिया है आय व्यय का लेखा जोखा लेना, डी में दिया है इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अपने व्यय से अधिकतम संतुष्टि प्राप्त करना। अगला क्वेश्चन है सेवेंटीन नंबर में पूछा गया उपभोक्ता कौन होता है, यानी उपभोक्ता कौन है। ए ऑप्शन में दिया है एक व्यवसायी होता है, बी में दिया आर्थिक एजेंट, बी में दिया प्रमुख व्यक्ति और डी में दिया इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आर्थिक एजेंट। अगला क्वेश्चन आ जाता है फ्रेंड्स एटीन नंबर में पूछा गया एक उपभोक्ता उस समय संतुलन में होता है जब वह अपनी दी हुई आय तथा बाजार कीमतों से प्राप्त संतुष्टि को अधिकतम कर लेता है। यह परिभाषा किसने दी है? ए ऑप्शन में दिया है मार्शल, बी में दिया है पीगू और सी में दिया है सैमुअल्सन और डी में दिया है हिक्स। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सैमुअल्सन। अगला क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में पूछा गया उपभोग की सभी इकाइयों के उपभोग से उपभोक्ता को जो उपयोगिता प्राप्त होती है उसे क्या कहते हैं। ए ऑप्शन में दिया है सीमांत उपयोगिता, बी में दिया है मांग के नियम, सी में दिया है कुल उपयोगिता, डी में दिया है सीमांत उपयोगिता ह्रास नियम। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कुल उपयोगिता कहते हैं। अगला क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में पूछा गया उपयोगिता में क्या होती है। ए ऑप्शन में दिया है लाभदायकता, बी में दिया हानिकारक, सी में दिया है ए और बी दोनों, डी में दिया इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों। अगला क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में पूछा गया है इच्छा की तीव्रता का फलन होती है निम्न में से कौन है। ए ऑप्शन में दिया है उपयोगिता, बी में दिया है उपभोग और सी में दिया संतुष्टि, डी में दिया है इनमें से सभी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इनमें से सभी।
सॉरी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A, option number D नहीं होगा। अगला क्वेश्चन आता है फ्रेंड्स 22 में पूछा गया उपयोगिता एक धारणा है। ए ऑप्शन में दिया है मनोवैज्ञानिक, बी में दिया है सामाजिक और सी में दिया है राजनीतिक और डी में दिया है इनमें से कोई नहीं। तो उपयोगिता एक धारणा है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मनोवैज्ञानिक। अगला क्वेश्चन आता है 23 में पूछा गया उपयोगिता की प्रमुख विशेषताएं। ए ऑप्शन में दिया है सापेक्षिक, बी में दिया है व्यक्तिपरक, सी में दिया है अनुमानित संतुष्टि, डी में दिया इनमें से सभी। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी उपयोगिता की प्रमुख विशेषताएं हैं। अगला क्वेश्चन है 24 में आता है एक वस्तु की सभी इकाइयों से प्राप्त होने वाली उपयोगिता के योग को क्या कहते हैं। ए ऑप्शन में दिया है कुल उपयोगिता, बी में दिया अतिरिक्त उपयोगिता, सी में दिया अधिकतम संतुष्टि, डी में दिया है सीमांत उपयोगिता। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कुल उपयोगिता एक वस्तु की सभी इकाइयों को प्राप्त होने वाली उपयोगिता के योग है। अगला क्वेश्चन आता है फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 25 में पूछा गया किसी वस्तु में मानवीय आवश्यकताओं की पूर्ति करने की क्षमता को कहते हैं। ए उत्पादकता, बी में दिया उपयोगिता, सी में दिया लाभदायकता और डी में दिया संतुष्टि। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उपयोगिता। अगला क्वेश्चन आता है फ्रेंड्स 26 में पूछा गया है तटस्थ वक्र का झुकाव होता है। ए ऑप्शन में दिया है बाएं से दाएं की ओर, बी में दिया है दाएं से बाएं की ओर, सी में दिया ए एवं बी दोनों और डी में दिया है इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी ए एवं बी दोनों तटस्थ वक्र का झुकाव होता है। अगला क्वेश्चन आता है 27 में पूछा गया उपयोगिता की माप की जा सकती है। ए ऑप्शन में दिया है मुद्रा के रूप में, बी में दिया है वस्तुओं के विनिमय द्वारा और सी में दिया है वस्तु के वजन द्वारा, डी में दिया इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मुद्रा के रूप में। अगला क्वेश्चन आता है फ्रेंड्स 28 में पूछा गया आवश्यकता संतुष्टि के नियम लॉ ऑफ सेटिस्फाई को कहते हैं। ए ऑप्शन में दिया है सीमांत उपयोगिता ह्रास नियम, बी में दिया है मांग का नियम, सी में दिया है सम सीमांत उपयोगिता नियम, डी में दिया इनमें से सभी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सीमांत उपयोगिता ह्रास नियम। अगला क्वेश्चन आता है फ्रेंड्स 29 में पूछा गया सीमांत उपयोगिता नियम के प्रमुख मान्यता। ए ऑप्शन में दिया है निरंतर क्रम, बी में दिया है पर्याप्त आकार और सी में दिया है एक समान, डी में दिया है उपयुक्त सभी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी।
अगला क्वेश्चन आता है फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर थर्टी में पूछा गया, सीमांत उपयोगिता नियम के लागू होने के आवश्यक शर्त निम्न में कौन है? ए ऑप्शन में दिया है स्थानापन्नों का मूल्य स्थिर, बी में दिया आय एवं उपभोग प्रवृत्ति स्थिर, सी में दिया फैशन एवं रुचि स्वभाव में कोई परिवर्तन और डी में दिया है इनमें से सभी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी सीमांत उपयोगिता नियम के लागू होने की आवश्यक शर्त है। अगला क्वेश्चन आता है थर्टी वन में पूछा गया निम्नलिखित में कौन स्थानपन वस्तुएं हैं? ए ऑप्शन में दिया है चीनी गुड़, बी में दिया है चाय कॉफी और सी में दिया है ए और बी दोनों और डी में दिया है इनमें से सभी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों एक दूसरे की स्थानपन वस्तुएं हैं। अगला क्वेश्चन आ जाता है फ्रेंड्स थर्टी टू में पूछा गया है घटिया वस्तुओं का मांग वक्र कैसा होता है? ए ऑप्शन में दिया ऋणात्मक, बी में दिया धनात्मक, सी में दिया दाएँ से बाएँ और डी में दिया इनमें से सभी। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए ऋणात्मक। घटिया वस्तुओं की मांग वक्र ऋणात्मक होती है। अगला क्वेश्चन आता है थर्टी थ्री में पूछा गया है कि प्रमुख अर्थशास्त्री रॉबर्ट गिफिन किस देश के हैं? ए ऑप्शन में दिया है अमेरिका, बी में दिया है इंग्लैंड, सी में दिया है भारत और डी में दिया है जर्मनी। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इंग्लैंड। प्रमुख अर्थशास्त्री रॉबर्ट गिफिन इंग्लैंड देश के हैं। अगला क्वेश्चन आता है फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर में पूछा गया मांग के अन्य प्रकार हैं, निम्न में कौन है? ए ऑप्शन में दिया है संयुक्त मांग, बी में दिया है व्युत्पन्न मांग, सी में दिया है सामूहिक मांग और डी में दिया है इनमें से सभी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी मांग के अन्य प्रकार हैं। अगला क्वेश्चन आता है थर्टी फाइव में पूछा गया संयुक्त मांग किसका रूप है? ए ऑप्शन में दिया पूरक मांग, बी में दिया स्थानापन्न मांग, सी में दिया सामूहिक मांग और डी में दिया है इनमें से सभी। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए संयुक्त मांग पूरक मांग के रूप के रूप में जाना जाता है। अगला क्वेश्चन आता है थर्टी सिक्स में पूछा गया सामूहिक मांग निम्न में से कौन सा है? ए ऑप्शन में दिया कोयला, बी में दिया बिजली, सी में दिया दूध और डी में दिया है इनमें से सभी। यानी एक समूह के रूप में जो मांग किया जाता है जो वस्तुओं के हुए वस्तुओं में कौन सी मांग आती है? कोयला, बिजली, दूध या इनमें से सभी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी, यानी सामूहिक मांग होती है। अगला क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन में पूछा गया मांग का नियम क्या बताता है? ए ऑप्शन में दिया है मांग और कीमत में वितरित विपरीत संबंध, बी में दिया है कीमत एवं मांग में सीधा संबंध और सी में दिया है कीमत एवं मांग में करीबी संबंध और डी में दिया है इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मांग और कीमत में विपरीत संबंध मांग का नियम बताता है।
अगला क्वेश्चन आता है थर्टी एट में, अनुपातिका का नियम किसे कहा जाता है? ए ऑप्शन में दिया है सीमांत उपयोगिता नियम, बी में दिया है सीमांत उपयोगिता ह्रास नियम, सी में दिया है सम सीमांत उपयोगिता, डी में दिया इनमें से सभी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सम सीमांत उपयोगिता। अगला क्वेश्चन आता है थर्टी नाइन में, सीमांत उपयोगिता में निम्न में कौन रूप है? ए ऑप्शन में दिया धनात्मक सीमांत उपयोगिता, बी में दिया शून्य सीमांत उपयोगिता, सी में दिया है ऋणात्मक सीमांत उपयोगिता, डी में दिया इनमें से सभी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यानी सीमांत उपयोगिता में ये जो ऑप्शन दिए गए हैं सभी उसके रूप हैं। अगला क्वेश्चन आ जाता है फ्रेंड्स फोर्टी नंबर में पूछा गया है एच एच गोसेन कौन है? ए ऑप्शन में दिया है एक प्रमुख ऑस्ट्रियन अर्थशास्त्री, बी में दिया है एक प्रमुख गणितज्ञ, सी में दिया है एक प्रमुख विद्वान और डी में दिया है एक संगीतज्ञ। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक प्रमुख ऑस्ट्रियन अर्थशास्त्री थे है। अगला क्वेश्चन आ जाता है फ्रेंड्स फोर्टी वन में पूछा गया है मांग में कौन सा तत्व होना आवश्यक है? ए ऑप्शन में दिया वस्तु की इच्छा, बी में दिया साधन को खर्च करने की तत्परता, सी में दिया एक निश्चित समय और डी में दिया है इनमें से सभी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी मांग के तत्व है। अगला क्वेश्चन आता है फोर्टी टू में पूछा गया मांग में संकुचन तब होता है जब ए ऑप्शन में दिया है कीमत बढ़ती है लेकिन मांग स्थिर रहती है, बी में दिया है कीमत स्थिर रहती है और मांग घटती है, और सी में दिया है कीमत बढ़ती है और मांग भी बढ़ती है, और डी में दिया है कीमत बढ़ती है और मांग घटती है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कीमत बढ़ती है और मांग घटती है। अगला क्वेश्चन आता है फोर्टी थ्री में पूछा गया है मांग में कमी के निम्नलिखित में कौन से कारण है? ए ऑप्शन में दिया है आय में कमी, बी में दिया है क्रेताओं की संख्या में कमी और सी में दिया है उपभोक्ता की रुचि में कमी, डी में दिया है इनमें से सभी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी मांग की कमी के निम्नलिखित कारण हैं। अगला क्वेश्चन आता है फोर्टी फोर में पूछा गया है सामान्य वस्तुओं के लिए मांग का नियम वस्तु की कीमत एवं वस्तु की मांग के बीच व्यक्त करता है। ए ऑप्शन में दिया है सीधे संबंध, बी में दिया है विपरीत संबंध, सी में दिया है धनात्मक संबंध और डी में दिया है इनमें कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, विपरीत संबंध होता है। अगला क्वेश्चन आता है फोर्टी फाइव में पूछा गया जब एक्स वस्तु की कीमत का परिवर्तन वाई वस्तु की मांग को प्रभावित करता है तब यह मांग क्या कहलाती है? ए ऑप्शन में दिया है कीमत मांग, बी में दिया आय मांग, सी में दिया तिरछी मांग और डी में दिया है इनमें से सभी। जिसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
अगला क्वेश्चन आता है फोर्टी सिक्स में पूछा गया मांग का नियम एक है। ए ऑप्शन में दिया है मात्रात्मक कथन, बी में दिया गुणात्मक कथन, सी में दिया ए और बी दोनों और डी में दिया इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गुणात्मक कथन मांग का नियम है। अगला क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन में मांग को प्रभावित करने वाले निम्नलिखित में से कौन से हैं? तो यहाँ ऑप्शन जो दिया गया है उसमें से कौन सा पॉइंट मांग को प्रभावित करते हैं? ए ऑप्शन में दिया उपभोक्ता की रुचि, बी में दिया आय में परिवर्तन, सी में। अगला क्वेश्चन आता है फ्रेंड्स फोर्टी एट में पूछा गया किस वस्तु के मूल्य में कमी होने से मांग में वृद्धि नहीं होती है? ए ऑप्शन में दिया है विलासिता वस्तुएं, बी में दिया आरामदायक वस्तुएं, सी में दिया अनिवार्य वस्तुएं, डी में दिया इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अनिवार्य वस्तुएं। अगला क्वेश्चन आता है फ्रेंड्स फोर्टी नाइन में पूछा गया है मांग वक्र का ढाल सामान्यतया होता है। ए ऑप्शन में दिया सीधी रेखा में, बी में दिया बाएं से दाएं नीचे की ओर, सी में दिया है बाएं से दाएं ऊपर की ओर, डी में दिया लंबवत। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बाएं से दाएं नीचे की ओर मांग का वक्र ढाल सामान्यतः होता है। अगला क्वेश्चन आता है फ्रेंड्स फिफ्टी में पूछा गया मांग शब्द का मतलब मांगी गई उस मात्रा से लगाया जाता है जो एक निश्चित कीमत पर खरीदी जाती है। यह परिभाषा किसने दी है? ए ऑप्शन में दिया है प्रोफेसर मार्शल, बी दिया है प्रोफेसर वेनहम और सी में दिया है प्रोफेसर जे एस मिल और डी में दिया है प्रोफेसर मेयर्स। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, professor J S Mill. तो आज का आखिरी क्वेश्चन है फ्रेंड्स 51 में पूछा गया है तटस्थ वक्र की विशेषता निम्न में कौन है? ए ऑप्शन में दिया है उपभोक्ता का विवेकपूर्ण व्यवहार, बी में दिया है कर्मवाचक दृष्टिकोण, सी में दिया है दुर-, दुर्बल क्रमबद्धता और डी में दिया इनमें से सभी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो आज के लिए इतना ही। उम्मीद है फ्रेंड्स ये एमसीक्यूज क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है और आप लोगों के एग्ज़ाम में ज़रूर आएंगे। तो ऐसे ही मोस्ट important question answer पाने के लिए हमारे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर ज़रूर करें और आप हमें टेलीग्राम पे भी फॉलो ज़रूर करें। टेलीग्राम पे जाके आप PK Commerce study search करके आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे ज्वाइन हो सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।